So hello everyone, welcome to my channel Study with Bishu. तो कैसे हैं आप लोग? तो पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने क्लास टेंथ का सिलेबस शुरू किया था, जो कि मैं कंप्लीट कराऊंगा, फाइनली कंप्लीट हो जाएगा। तो उसमें हम लोगों ने पहले बायो से चैप्टर लिया था कि जो कि एनसीईआरटी के बुक में चैप्टर सिक्स है, जिसका नाम है Life Process. तो ये उस चैप्टर का पार्ट टू है। तो जिन लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा है तो कृपया जाके देख ले, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और मैंने चैनल पे भी अपलोडेड है, तो उसको देख लें। उसके बाद इस वीडियो पे आए तो तब उनको अच्छे से समझ में आएगा। तो जो लोग नए हैं उनको मैं चैनल का इंट्रोडक्शन दे दूँ, बस एक मिनट। इस चैनल पर मैं एनसीईआरटी को फोकस करता हूँ कि जैसा कि आप लोग भी जानते हो सीबीएसई में जो भी क्वेश्चन आता है एनसीईआरटी के लाइन से सेम क्वेश्चन आता है। तो आप लोग जो भी लोग ऑर्डर राइटर के बुक पे फोकस कर रहे हो, एनसीईआरटी को इग्नोर कर रहे हो, तो इग्नोर करना बंद कर दो। एनसीईआरटी ही आपका बाइबल है, एनसीईआरटी को पढ़ो। बस उसमें थोड़ा सा लैंग्वेज टफ होता है जो कि अच्छे से स्टूडेंट को समझ में नहीं आता है। तो मैंने क्या किया, एक न्यू कॉन्सेप्ट लाया हुआ है यूट्यूब पे, एनसीईआरटी के लैंग्वेज को बस इंटरचेंज कर देता हूँ, आसान लैंग्वेज में चेंज कर देता हूँ, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और उसी को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो जो भी लोग को ये एनसीईआरटी के ईजी लैंग्वेज को चाहिए वो मुझे Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा Instagram आईडी है Study With Bishu, एक मैसेज ड्रॉप कर देना, मैं वहाँ आपको लिंक से वो नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। ये same to copy N C E R T का होता है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बस इस नोट्स को पढ़ लोगे आप, then exam दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एनसीईआरटी का टू कॉपी होता है, मैं इसका गारंटी लेता हूं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए हम लोग अपना लेक्चर इसी के साथ शुरू करते हैं। तो पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने देखा था कि लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स को कैसे कैटेगराइज करते हैं। Then हम लोगों ने देखा Life Process क्या होता है। फिर हम लोगों ने Life Process को एग्जाम्पल को देखा, जिसमें आता है न्यूट्रिशन, जिससे ऑर्गेनिज्म अपना एनर्जी प्रोवाइड करता है अपने बॉडी के अंदर कोई भी फंक्शन को काम करने के लिए। फिर आता है ट्रांसपोर्टेशन। अब जो न्यूट्रिशन से जो एब्जॉर्ब जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है उसे सब बॉडी के पार्ट तक पहुंचाना, जो कि ब्लड पहुंचाता है, उसे हम लोग बोलते हैं सर्कुलेशन, ट्रांसपोर्टेशन यानी कि। Then उसके बाद हम लोग को उसमें एक और एग्जांपल हम लोग देखे थे एक्सक्रीशन का। एक्सक्रीशन में क्या होता है, जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल रहते हैं वो बॉडी से कैसे बाहर हो जाते हैं। Then हम लोगों ने Life Process में देखा था उसके एग्जाम्पल में रिप्रोडक्शन, जो कि क्लास टेंथ में अलग एक चैप्टर है, उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। तो उसमें हम लोगों ने न्यूट्रिशन को शुरू कर दिया। न्यूट्रिशन आखिर होता क्या, तो इसमें मेंटेनेंस होता है बॉडी का। न्यूट्रिशन में बॉडी जो है फूड को इंटेक करता है, फूड को बनाता है, जिसके थ्रू बॉडी को एनर्जी मिलता है और बॉडी का सेल अपना एक्शन परफॉर्म कर पाता है। Then हम लोगों ने न्यूट्रिशन के टाइप्स को पढ़ा। न्यूट्रिशन के टाइप्स दो होते हैं, ऑटोट्रॉफिक एंड हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक में जो ऑर्गेनिज्म अपना फूड फूड सेल्फ सिंथेसाइज कर कर सकता है, लेकिन ऑटोट्रॉफिक में जो है ऑर्गेनिज्म अपना फूड फूड जो है नहीं बनाता है। हेटेरोट्रॉफिक में ऑर्गेनिज्म अपना फूड नहीं बना सकता है। तो उसमें हम लोगों ने ऑटोट्रॉफिक को डिटेल्स में पढ़ा था, इस लेक्चर में हम लोग हेटेरोट्रॉफिक को डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो then चलिए शुरू करते हैं। तो as name hetero suggest means others and trophy means nutrition, मतलब कि हेटेरो का नाम ही सजेस्ट कर देता है कि जो ऑर्गेनिज्म होते हैं अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं करते हैं, यानी अदर्स पे डिपेंडेंट होते हैं और ये अपना फूड नहीं बना सकते हैं, दूसरे से फीड करते हैं। तो heterotrophic nutrition is that mode of nutrition in which an organism can not make its own food and depends on other organism for food. मतलब कि हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन वो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है जिसमें ऑर्गेनिज्म जो है अपना फूड नहीं बना सकता है, वो दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करता है अपने फूड के लिए, अपने फूड मटेरियल को ऑब्टेन करने के लिए। तो वैसे ऑर्गेनिज्म जो अदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं फूड कर फूड ऑब्टेन करने के लिए, उसे हम लोग हेटेरोट्रॉफ्स बोलते हैं। यानी वैसे ऑर्गेनिज्म जो हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन से अपना खाना प्रोड्यूस करते हैं उसे हम लोग हेटेरोट्रॉफ्स बोलते हैं। जैसे कि हम लोग ह्यूमन बींग्स हैं, अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं, हम लोग दूसरे पे फीड करते हैं, यानी कि हम लोग प्लांट जो है वेजिटेबल्स है वो खाते हैं, तो हम लोग हेटेरोट्रॉफ्स हो गए। वैसे ही प्लांट में जो प्लांट है अपना फूड खुद अपने से बना सकता था, तो उसे हम लोग ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं। यानी कि प्लांट वैसा जो है ऑर्गेनिज्म है वो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करता है, तो वो ऑटोट्रॉफ था या हेटेरोट्रॉफ, वैसा ऑर्गेनिज्म जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं करता है। तो हेटेरोट्रॉपिक्स के कुछ टाइप्स हैं, उसको हम लोग देखेंगे, then हम लोग आगे चलेंगे। तो हेटेरोट्रॉपिक्स न्यूट्रिशन में तीन होते हैं, saprotrophic nutrition, parasitic nutrition, holozoic nutrition. तो इनको हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे। तो सैप्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में क्या होता है? Saprotrophic nutrition is that nutrition which organism obtain its own food from decaying organic matter of dead plants and dead animals, rotten bread. मतलब कि जो सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन है इसमें ऑर्गेनिज्म क्या करता है, मतलब कि जो जो डिकम्पोजिज यानी कि जो डेड जो एनिमल है उस पर फीड करता है, उससे अपना फूड मटेरियल ऑब्टेन करता है। मतलब कि जो डेड ऑर्गेनिज्म वो डिकम्पोज यानी कि सड़ता है तो उससे वो फूड अपना ऑब्टेन करता है। या फिर जो हम लोग के अंदर, जो हम लोग के घर के अंदर जो आप एग्जाम्पल के तौर पर देखो, जो ब्रेड होता है कुछ टाइम के बाद उसके ऊपर वाइट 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 लेयर होने लगता है, यानी कि उस पर फंजाई ग्रो करने लगता है। वो फंजाई क्या होता है, उस सड़ते हुए ब्रेड से, उस ओल्ड ब्रेड से अपना फूड ऑब्टेन कर रहा होता है उस टाइम। Then इससे हम लोग समझ सकते हैं सैप्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता क्या है। तो वैसे ऑर्गेनिज्म जो सैप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को फॉलो करते हैं उससे अपना फूड ऑब्टेन करते हैं, तो उसे हम लोग सैप्रोफाइट्स कहते हैं, उसे हम लोग सैप्रोफाइट्स कहते हैं। इसके एग्जांपल हो गए फंजाई एंड बैक्टीरिया। फंजाई के अंदर क्या होता है, मशरूम जो आप देख लो वो भी सड़ते हुए चीज पे डिकम्पोज, मतलब सड़ते हुए चीज पर डिकम्पोज करता है और उससे अपना फूड मटेरियल ऑब्टेन करता है। आजकल तो हम लोग मशरूम को वेजिटेबल के रूप में भी मान लिए हैं और उसे हम लोग खाते हैं, वो अच्छा लगता है, वो अच्छा न्यूट्रिएंट्स होता है हम लोग के भी बॉडी के लिए। फंगस को भी हम लोगों ने ईट किया, फंगस को भी हम लोगों ने फूड में डाल दिया है। क्यों? क्योंकि वो रिच इन न्यूट्रिएंट्स होता है और उसका कोई खास साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। Then parasitic nutrition होता है। The parasitic parasitic nutrition is that nutrition in which organism derives its own food from the body of living organism without killing it. मतलब कि पैरासाइटिक न्यूट्रिशन वो होता है, मतलब कि ऑर्गेनिज्म किसी अदर ऑर्गेनिज्म के बॉडी पर रहता है, then उसके बॉडी से वो अपना जो है न्यूट्रिशन, अपना फूड उससे खींच लेता है यानी खा लेता है, और then उसको मारता नहीं है, उसको किल नहीं करता है, ठीक। और उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पैरासाइटिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल देख लो, जैसे हमारे बॉडी पे मॉस्किटो आके रह रहा है और हमारे ब्लड को सक कर रहा है, लेकिन हमको मार मार नहीं रहा है, मानते हैं हमको डेंगू हो सकता है लेकिन हम लोग को वो मार नहीं रहा है, तो वो भी एक पैरासाइटिक न्यूट्रिशन हो सकता है, ठीक। Then अब जिस ऑर्गेनिज्म से वो अपना food, parasitic mode of nutrition वाले ऑर्गेनिज्म जिस ऑर्गेनिज्म से अपना फूड मतलब ऑब्टेन करते हैं, जिस पे रह के ऑब्टेन करते हैं उसे वो लोग होस्ट उसे हम लोग बोलते हैं। और इसके एग्जाम्पल होते हैं प्लाज्मोडियम, ठीक है, फंजाई एंड बैक्टीरिया। अब होलोजोइक न्यूट्रिशन क्या होते हैं, इस न्यूट्रिशन में जो जो the holozoic nutrition is that nutrition which organism takes the complex food materials and into digest into our body. Ingestion and egested food is digest and then absorbed by the body cells for organism, example human beings, most of the animals। मतलब कि होलोजोइक न्यूट्रिशन वो न्यूट्रिशन होते हैं जिसमें ऑर्गेनिज्म फूड को लेता है, फूड को इंटेक करता है। ये एक ऐसा न्यूट्रिशन है जिसमें only one nutrition holozoic nutrition, जिसमें ऑर्गेनिज्म फूड को इंटेक करता है, then अपने बॉडी के अंदर डाइजेस्ट करता है, उसके अंदर वेल डेवलप्ड ऑर्गन्स होते हैं जो कि डाइजेशन में मदद करते हैं, then वो एब्जॉर्ब होते हैं और बॉडी के टोटल सेल तक पहुंचते हैं। इसके एग्जाम्पल ह्यूमन बींग, जैसे कि हम लोग देखो, हम लोग फूड इंटेक करते हैं और बहुत मैक्सिमम एनिमल जो होते हैं वो होलोजोइक ही होते हैं। फॉर एग्जाम्पल गोट को देख लो, वो ग्रासेस को खाता है, यानी फूड इंटेक ही कर रहा है, फिर वो अपने बॉडी के अंदर डाइजेस्ट करता है। तो then I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे चलते हैं। ये अल्टीमेट एक टेबल है जिसमें डायग्राम के थ्रू आप नोट्स जब लोगे तो आपको यहाँ से भी पढ़ने में शॉर्ट रिवीजन टाइम में भी आसानी से होगा, तो आप ये देख लेना। Then आगे चलते हैं। अब how do organism obtain their nutrition. अब मतलब कि फाइनली हेटेरोट्रॉफ्स में जो है ऑर्गेनिज्म कैसे अपना मतलब कि फूड डिफरेंट मतलब वे करते हैं। जैसे कि ऑटोट्रॉफ्स में था उसमें फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना फूड बनाते थे, लेकिन इसमें है ये कैसे आखिर मतलब ऑब्टेन करते हैं, आखिर हेटेरोट्रॉफ्स कैसे फूड ऑब्टेन करते हैं। Since food and the way it is obtain different, मतलब कि जो इसका फूड जो है और जो इसका ऑब्टेन करने का तरीका है वो ऑटोट्रॉफ्स से एकदम डिफरेंट है, क्योंकि वहाँ तो फूड बन ही जाता था, यहाँ ऑब्टेन किया जाता है, इंटेक किया जाता है माउथ में। The digestive system is different in various organism, मतलब कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट डिफरेंट होता है। ऐसा नहीं कि मेरे में जैसा है वो सेम गोट में भी होगा, एलिफेंट में भी होगा और लायन में भी होगा, यानी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट डिफरेंट और जो होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम होते हैं। जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है होते हैं उसमें जो फूड का जो है एक ही सेल में टेक किया जाता है, मतलब एक सेल है तो एक ही सेल के थ्रू टेकन किया जाता है और उसी में एक ही सेल के अंदर वो डाइजेशन और इजेशन, यानी डाइजेशन मतलब वो जो इंटेक किया हुआ फूड है उसको डाइजेस्ट किया जाता है, then egestion मतलब कि उसको बॉडी से बाहर निकाल लिया जाता है। लेकिन but as complexity of organism increases, मतलब इन ऑर्गेनिज्म का कॉम्प्लेक्सिटी जैसे मतलब कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म आ गए उसमें स्पेशलाइज्ड होते हैं ऑर्गन्स जो परफॉर्म करते हैं डिफरेंट डिफरेंट एक्शन, ठीक है। तो then जो हम लोग जो कैसे अगर हम लोग के अंदर बॉडी डाइजेस्टिव सिस्टम हम लोग का कैसे काम करता है, मतलब कि फाइनली जो न्यूट्रिशन है हेटेरोट्रॉफ्स में कैसे होता है उसको हम लोग पढ़ेंगे। यानी पहले हम प्रोसेस को देखेंगे, हम लोग पहले अभी एग्जाम्पल नहीं देखेंगे कि जैसे ह्यूमन बींग्स में कैसे होता है, अमीबा में कैसे होता है, पैरामीशियम में कैसे होता है, ये हम लोग नहीं देखने वाले हैं। हम लोग ओवरऑल ऊपर के प्रोसेस को पढ़ने वाले हैं कि कैसे डाइजेशन होता है। तो इजेशन, इंजेशन, इंजेशन में क्या होता है, जो फूड मटेरियल होता है वो फाइनली इंटेक हो जाता है, यानी बॉडी के अंदर आ जाता है। यानी कि हम लोग हाथ से फूड उठा के माउथ यानी बकल कैविटी में रख लिए तो फाइनली इंजेशन कंप्लीट होता है, यानी बॉडी के अंदर आ गया। Then उसके बाद अब वो जो हम लोग माउथ में फूड लिए हैं उसका डाइजेशन होगा, और डाइजेशन में क्या होता है, डाइजेशन में जो इनसॉल्युबल पार्टिकल्स होते हैं, जो फूड मटेरियल्स होते हैं उसको ब्रेक डाउन किया जाता है सॉल्युबल पार्टिकल में।
आसान सिंपलर फॉर्म में, और वो उसको हम लोग डाइजेशन बोलते हैं। जब जो सिंपल फॉर्म में जो जो डाइजेशन के बाद प्रोड्यूस होते हैं जो वो की एब्जॉर्ब होते हैं बॉडी में और बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट तक पहुंचते हैं, उसे हम लोग एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। और एसिमिलेशन क्या होता है? एसिमिलेशन में जो एब्जॉर्ब फूड है उसको सेल एब्जॉर्ब करता है, मतलब कि अपने एनर्जी में यूज करता है और उसको ग्रोथ में यूज करता है सेल अपने, उसी को हम लोग फाइनली जो सेल एनर्जी में उसको एब्जॉर्ब फूड मटेरियल को एनर्जी में यूज कर लिया, अपने ग्रोथ में यूज कर लिया, उसे हम लोग एसिमिलेशन बोलते हैं। Then होता है इजेशन, जो अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स है उसको बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है, उसे हम लोग इजेशन बोलते हैं। ठीक है, तो I hope आपको ये प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आखिर ऑर्गेनिज्म फूड कैसे ऑब्टेन करते हैं हेटेरोट्रॉफ्स में और कैसे उनका डाइजेशन कंप्लीट होता है, यानी फूड बॉडी को कैसे मिल जाता है। Then वो अब कंप्लीट होता है। Then हम लोग पहले यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में देखेंगे डाइजेशन, और फिर हम लोग मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी कि ह्यूमन बींग्स में हम लोग डाइजेशन को समझेंगे, अच्छे से समझेंगे। तो चलिए, तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में हम लोग अमीबा और पैरामेशियम के बारे में पढ़ेंगे जो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं। और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में न्यूट्रिशन जो है सिंगल सेल से ही परफॉर्म होगा। ऑब्वियसली आप देखो यूनिसेलुलर है, एक ही सेल है, तो अब दस सेल नहीं ना आ जाएगा न्यूट्रिशन करने के लिए, एक ही सेल परफॉर्म करेगा। तो अब हम लोग न्यूट्रिशन में अमीबा को पहले पढ़ेंगे, then paramecium, then एक हम लोग एक्टिविटी करेंगे, एक एक्सपेरिमेंट करेंगे, मस्ती करेंगे, then हम लोग ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम से लास्ट कर देंगे। तो जो भी लोग डेडिकेटेड है, मेरा लेक्चर का लेंथ थोड़ा सा लंबा होगा, जो डेडिकेटेड है कोई नहीं कहेंगे कि लेक्चर बड़ा है छोटा करो, आराम से देखेंगे, अपना कॉन्सेप्ट बिल्डअप करेंगे। अभी बहुत टाइम आराम से देखो, नोट्स लो, नोट्स को पढ़ो, रिवाइज करो, एग्जाम में फार क्या होगा कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि एनसीईआरटी आप पढ़ रहे हो, कहीं से आपको डर नहीं रहेगा कि आप सिलेबस कंप्लीट करो। इग्नोर मत करो, एनसीईआरटी बाइबल है। आपको अभी तो आईआईटी नहीं करना है, नीट नहीं करना है, टेंथ में सिर्फ आपको सीबीएसई देना है, तो एनसीईआरटी पे भाई प्लीज फोकस करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो then nutrition in amoeba शुरू करते हैं। Amoeba takes food inside using a temporary finger like extension of cell surface fuse with the food particle forming food vacuole. पहले मैं ये अच्छे से आपको समझा देता हूँ, मतलब कि आप देखो ये अमीबा है, ये फूड पार्टिकल है, ठीक। अब अमीबा के जो होते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, कुछ एक्सटेंशन होते हैं। जैसे ये अमीबा का सेल है, ये देखो ये इरेगुलर जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर है अमीबा के ऊपर, इससे क्या करता है वो फूड वैक्यूल का फॉर्मेशन करता है। और फूड वैक्यूल में क्या होता है, फूड पार्टिकल को घेर लिया जाता है अमीबा के सेल के अंदर, ठीक। देखो यहाँ पे फाइनली फूड वैक्यूल का प्रोडक्शन हो गया है और ये फूड वैक्यूल के अंदर देखो ये फूड मटेरियल्स आ चुका है। और फूड वैक्यूल के अंदर क्या होता है, जो ये फूड मटेरियल है ये इसका डाइजेशन होने लगता है। जब जब ये फाइनली डाइजेस्ट हो जाता है तो फूड वैक्यूल ओपन होता है और फाइनली अमीबा उसको रिलीज कर देता है अनडाइजेस्टेड फूड को, ठीक। तो then inside food vacuole complex substances are broken into simpler ones which diffuses into cytoplasm. तो सही बात है। और जो ये फूड वैक्यूल है इसके अंदर जो फूड मटेरियल था वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में था, यानी कि वो इनसॉल्युबल फॉर्म में था। अब उसको फूड वैक्यूल के अंदर उसे डाइजेस्ट किया जाता है। Then digest होने के बाद क्या होता है, उसको साइटोप्लाज्म टेक्स मतलब साइटोप्लाज्म में वो मिल जाता है और पूरे बॉडी के अंदर तक फैल जाता है, मतलब पूरे बॉडी क्या एक ही सेल है, मतलब पूरे साइटोप्लाज्म में फैल जाता है। Then undigested जो मटेरियल होता है जो डाइजेस्ट नहीं होता है उसको बाहर फूडोपोडिया ओपन होता है यहाँ से, ठीक इसके अपोजिट आप में कर लो, डायग्राम में उतना अच्छा से नहीं दिया, अपोजिट में ये ओपन हुआ, समझो ये फूड वैक्यूल, फूड जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो बाहर निकल गए। तो फाइनली अमीबा का डाइजेशन हम लोग nutrition in Amoeba पढ़ लिए, कैसे न्यूट्रिशन होता है। Then हम लोग पैरामेशियम में पढ़ेंगे। और paramecium paramecium is the also tiny unicellular organism which lives in water. Paramecium unicellular organism है जो कि वाटर में रहता है। It has a hair like structure called cilia. जो पैरामीशियम है इसके बाहर देखो ये छोटा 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 हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस हेयर लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, सिलिया। ये इसी के थ्रू अब फूड को पकड़ता है, then food को अंदर अपने बॉडी में खींचता है, और बॉडी के अंदर आने के बाद वो फूड मटेरियल जो है बॉडी के अंदर स्पॉट बन जाता है। जैसे कि मानो ये सिलिया है, ये फूड मटेरियल को यहाँ से पकड़ा थ्रू, मतलब कि ये पैरामीशियम है, सिलिया के थ्रू फूड मटेरियल को अंदर लिया और अंदर लेने के बाद एक स्पॉट बन जाता है। स्पॉट के अंदर ये फूड मटेरियल होता है, ये स्पॉट के अंदर फाइनली उसको डाइजेस्ट करता है, यानी इनसॉल्युबल से सॉल्युबल फॉर्म में लाता है। और फाइनली डाइजेस्ट होने के बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड है, फाइनली ये जो स्पॉट है ये ओपन होता है और अनडाइजेस्टेड फूड एनस प्रो के एनस पोर मत जानो, बस मतलब ये जानो मोटा मोटी, आप आगे पढ़ोगे यहीं अच्छे से, मोटा मोटी ये जानो कि स्पॉट ओपन होता है और अनडाइजेस्टेड जो मटेरियल होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। तो cell has a definite shape and food is taken at specific spot. जैसा ही बात है, फूड जो है वो स्पेसिफिक, देखो ये स्पॉट हो गया, ये स्पॉट के अंदर आता है, फिर spot move into the movement of cilia which cover the entire cell of the. ये बेसिकली ये जो स्पॉट है ये पूरे मतलब पैरामेशियम में मूव करते हैं, मतलब ये स्पॉट पूरे पैरामेशियम के बॉडी में मूव करते हैं। क्यों मूव करते हैं? क्योंकि पूरे पैरामेशियम के सेल तक, मतलब पूरे पैरामेशियम के सेल में ट्रांसपोर्ट हो जाता है। जो इनसॉल्युबल थे वो सॉल्युबल में चेंज होते हैं और पूरे वो सॉल्युबल जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो पूरे पैरामेशियम में ट्रांसपोर्ट हो जाता है। Then finally वो स्पॉट एक जगह पे आके ओपन होता है और अनडाइजेस्टेड फूड बाहर निकल जाता है। I hope आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए ये यो फाइनली हम लोग का एक्सपेरिमेंट आता है ये। और पिछले हम लोग एक्सपेरिमेंट में जैसा कि याद है एक्टिविटी सिक्स पॉइंट वन था एनसीईआरटी के बुक से, उसमें हम लोगों ने प्रूफ किया था एक्सपेरिमेंट के थ्रू कि फोटोसिंथेसिस में सनलाइट इंपॉर्टेंट है, प्रूफ कर दिया था। Then हम लोग इस एक्सपेरिमेंट में क्या प्रूफ करेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो कैसे इंपॉर्टेंट है फोटोसिंथेसिस के थ्रू, तो हम लोग को वो करना है। तो then हमको ये सब उतना हम लाइन बाई लाइन नहीं पढ़ेंगे, लेक्चर बहुत लेंदी हो जाएगा। मैं आपको इसको समझाता हूँ करना कैसे है। तो पहले आपको दो गमला लेना है, उसके अंदर दो प्लांट होना चाहिए। तो then पहले से वो तो सनलाइट में रह रहा है यानी फूड प्रोड्यूस कर रहा है, अब उसको आपको लेना है और डार्क जगह पे रखना है चार दिन के लिए। अब चार दिन के लिए डार्क जगह पे रखने का कारण क्या है, एक तो आप पहले तो उसको सनलाइट से हटाएं, तो पहला तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है यानी ग्लूकोज नहीं बना, तो अब प्लांट कैसे फूड लेगा। तो उसके अंदर मैंने आप लोगों को पढ़ाया था ऑटोट्रॉफ्स में, प्लांट के अंदर जो ग्लूकोज बनता है अब ज़्यादा बनता है, कुछ तो यूज होता है, जो नहीं यूज होता है वो रिजर्व की तरह रहता है स्टार्च के फॉर्म में। तो फाइनली वो स्टार्च को वो वो सनलाइट के एब्सेंट में हम लोग रखेंगे चार दिन, तो वो स्टार्च को भी पूरा फाइनली कंज्यूम कर जाएगा। तो कंज्यूम करने के बाद वो जो दोनों फ्लावर हैं, जो दोनों गमला के अंदर जो फ्लावर है, जो प्लांट है, वो डी स्टार्च हो गया, यानी कि उसके अंदर अब स्टार्च भी नहीं बना। अब क्या करना है, इन दोनों जो फ्लावर को है, मतलब दोनों प्लांट को है, दो अलग अलग जार लेना है, ठीक। एक जार में एक प्लांट होगा, दूसरे जार में एक प्लांट होगा। और एक जार में क्या करना है आपको, एक जार में आपको पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन रखना है। क्यों रखना है? क्योंकि वो सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर लेता है। ऐसा कि हम लोग जानते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रिएक्शन करता है कुछ ऐसा कि सी ओ टू एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक। तो फाइनली आपको ये दोनों जार को सनलाइट में रखना है तीन से चार घंटा के लिए। तो यहाँ पे फोटोसिंथेसिस ऑफ कोर्स होगा, ठीक। अब उसके बाद हम लोग इतना एक्सपेरिमेंट किए, ठीक। अब एक्सपेरिमेंट में हम लोग क्या किए, और फाइनली डी स्टार्च कर दिए प्लांट का। फिर हम लोगों ने दो जार लिया, एक को एक के अंदर तो नॉर्मली जार है और उसके अंदर फ्लावर मतलब प्लांट को रख दिया। एक जार में हम लोगों ने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन रख लिया जो उस जार के अंदर प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लिया। अब ये हम लोग का एक्सपेरिमेंट हो गया फाइनली। अब हम लोग ऑब्जर्व क्या करेंगे कि जिस जार में हम लोग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन रखेंगे उस अब प्लांट के जब हम लोग को प्लांट पर जब हम लोग आयोडीन टेस्ट करेंगे तो आयोडीन जो है ब्लैक ब्लू में चेंज नहीं होगा। यानी जब आयोडीन को जब हम लोग स्टार्च के साथ रिएक्ट कराते हैं तो वो ब्लैक ब्लू कलर में चेंज होने लगता है, जिससे शो होता है कि उस प्लांट के अंदर, उस लीफ के अंदर स्टार्च फॉर्म हुआ है। तो जिसके अंदर हम लोगों ने पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखा था तो वो जार के अंदर का कार्बन डाइऑक्साइड पूरा एब्जॉर्ब कर लिया। अब कार्बन डाइऑक्साइड नहीं रहा तो फोटो, अब यहाँ प्रूफ हो गया कि कार्बन डाइऑक्साइड उस जार के अंदर नहीं है तो फोटोसिंथेसिस नहीं हुआ और स्टार्च नहीं बना है। जो आयोडीन टेस्ट हम लोगों ने किया वो ब्लैक ब्लू टेस्ट नहीं दिया, ब्लैक ब्लू कलर में टर्न नहीं हुआ, यहाँ हम लोगों ने प्रूफ कर दिया। Then जो अदर हैंड जिसमें हम लोगों ने जार में हम लोग हाइड्रो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन नहीं रखे थे, ठीक है, उसमें क्या होता है, उसमें स्टार्च जो है वो प्रेजेंट होता है और वो लीफ पर जब हम लोग उसके प्लांट पर जब हम लोग आयोडीन टेस्ट करते हैं तो वो ब्लू ब्लैक में चेंज हो जाता है, ब्लैक ब्लैक ब्लू में चेंज हो जाता है आयोडीन टेस्ट में। यानी हम लोगों ने कह सकते हैं कि जो जाल के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट था जब हम लोग सनलाइट में रखें तो फाइनली स्टार्च का फॉर्मेशन किया और वहाँ जो था पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं था तो एब्जॉर्ब सी ओ टू जार के अंदर का नहीं हुआ और वहाँ पे स्टार्च का फॉर्मेशन हुआ। तो कंक्लूजन में यही हो गया कि जो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो फर्स्ट जार में हम लोगों ने रखा था वो सी ओ टू को ऑब्जर्व कर लिया, जिसकी वजह से फोटोसिंथेसिस नहीं हुआ, स्टार्च का फॉर्मेशन नहीं हुआ। तो यही एक कारण है जो हम लोगों ने जिससे हम लोगों ने प्रूव कर दिया कि फोटोसिंथेसिस में सी ओ टू इंपॉर्टेंट होता है, उसके बिना नहीं हो सकता है। तो I hope आपको ये एक्सपेरिमेंट अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए, ये बच्चा क्या सोच रहा है बताओ, क्या सोच रहा है कि भैया ने इतना मेहनत किया, क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, एकदम फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। पहला बात तो एन सी ई आर टी का, हम लोग एन सी ई आर टी को नहीं, यूट्यूब पे हैं बहुत लोग, बहुत Educator हैं जो कि एन सी ई आर टी को पढ़ाते हैं, लेकिन मैंने क्या किया, एन सी ई आर टी को बहुत मेहनत करने के बाद उसको ट्रांसलेट कर दिया इजी लैंग्वेज में। पढ़ो अब एन सी ई आर टी को जो लोग इग्नोर करते हैं, पढ़ो मस्ती से, एन सी ई आर टी पे फोकस रहो, एन सी ई आर टी के बाहर मत जाओ, एन सी ई आर टी को पढ़ो। फेयर है, बहुत है एन सी ई आर टी आप लोग के लिए, उसी से क्वेश्चन आने वाला है। जहां मुझे जरूरत पड़ रही है मैं खुद एन सी ई आर टी के बाहर का नॉलेज आपको पढ़ा रहा हूँ। तो ये बच्चा जो है ये क्या कर रहा है, ये कार्टून छोटा सा क्या बोल रहा है, फिंगर थंब अप दिखा रहा है, यानी कि लाइक करो। इतना मेहनत कर रहे, इतना आपको यहाँ तक आपको पूरा अच्छे से समझ में आया तो लेक्चर को लाइक करो, लाइक ठोको यार, सोचना क्या, लाइक करो, शेयर करो वीडियो को, जिससे मेरा भी मोरल बूस्ट होगा और हम लोग आगे चलेंगे। तो फाइनली अब हम लोग न्यूट्रिशन पढ़ेंगे, ह्यूमन बींग्स के अंदर कैसे न्यूट्रिशन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग यूनिसेलुलर अंदर, पहले तो हम लोग हेटेरोट्रॉफ्स में देख लिए, टाइप्स देख लिए, जिस टाइप में आ गया था सैप्रोफाइटिक, पैरासाइटिक, होलोजोइक, हम लोग होलोजोइक में आते हैं। Then हम लोगों ने उसमें देखा कि हेटेरोट्रॉफ्स में भी दो तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, एक होते हैं यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर। तो यूनिसेलुलर में हम लोगों ने जो अमीबा है और जो पैरामीशियम है उसका न्यूट्रिशन पढ़ लिया है, यानी कि वो कैसे फूड को डाइजेस्ट करता है और यूज करता है फाइनली एनर्जी में। और फिर हम लोग मल्टी सेलुलर में मल्टी सेलुलर में हम लोग ह्यूमन बींग्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ह्यूमन बींग्स का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें कुछ ऑर्गन होते हैं, जो माउथ होता है वो बकल कैविटी भी उसको बोलते हैं, इसोफेगस जो जिसको हम लोग फूड पाइप के भी नाम से जानते हैं, स्टोमक जो जे शेप्ड होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और एनस। एनस के थ्रू जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो बाहर निकल जाता है। और कुछ ग्लैंड्स होते हैं ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के, जो सलाइवरी ग्लैंड होते हैं वो क्या प्रोड्यूस करता है, सलाइवा। जो सलाइवा है वो सलाइवरी इमाइलेज कंटेन करता है। वो सलाइवरी इमाइलेज का क्या काम होता है, कार्बोहाइड्रेट्स यानी स्टार्च को ब्रेक कर देता है ग्लूकोज में, जो कि बॉडी में आसानी से एब्जॉर्ब और डिजॉल्व हो पाता है। लीवर जो है दो तरह का चीज़ सेक्रेट करता है, एक बाइल जूस और एक बाइल सॉल्ट। बाइल जूस क्या करता है, बाइल जूस जो है वो मीडियम को अल्कली बना देता है, ठीक है। और जो बाइल सॉल्ट है वो बड़े बड़े फैट जो ग्लोब्यूल्स होते हैं उनको छोटे छोटे फॉर्म में ला देता है। और जो पैनक्रियाज है वो पैनक्रिएटिक जूस। ये आप लोग बस ये हम लोग ओवरव्यू देख रहे हैं, इसको हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे, घबराओ मत। तो चलिए इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग का शुरू होता है। तो एलिमेंट्री कनाल जो होता है इंटायर पाथ होता है माउथ टू एनस, मतलब कि बॉडी के अंदर डाइजेशन, मतलब कि फाइनली जो न्यूट्रिशन है माउथ से लेकर एनस, यानी माउथ से हम लोगों ने फूड इंटेक किया और एनस के थ्रू अनडाइजेस्टेड फूड बाहर निकल गया, यानी कंप्लीट न्यूट्रिशन यानी कंप्लीट डाइजेशन हो गया। तो ये कंप्लीट पाथ को माउथ से लेकर एनस तक को एलिमेंट्री कनाल बोलते हैं। अब वर्किंग ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। तो पहले इंजेशन, हम लोगों ने पांच प्रोसेस पढ़ा था, न्यूट्रिशन पांच तरह से होता है। ऑर्गेनिज्म पांच प्रोसेस करने के बाद अपने अंदर न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लेता है और एनर्जी के रूप में बॉडी को प्रोवाइड कराता है। तो पहला इंजेशन, तो इंजेशन बॉडी में कैसे होता है, तो ह्यूमन बींग्स जो है वो फूड को इंटेक करता है माउथ में, यानी बॉडी के अंदर आ गया फूड, यानी इंजेशन कंप्लीट हो गया। Through the help of hand, मतलब हैंड के थ्रू अपने माउथ में फूड को इंटेक किया, यानी हम लोग के अंदर फूड इंटेक हो गया, बॉडी के अंदर आ गया, तो यहाँ पे इंजेशन कंप्लीट। और फिर डाइजेशन होता है। अब डाइजेशन में क्या होता है, डाइजेशन में फर्स्ट माउथ आता है। माउथ में हम लोगों ने फूड रखा था, तो digestion begins from the mouth, मतलब कि जो डाइजेशन है माउथ से ही शुरू हो जाता है। जो टीथ हैं वो फूड को स्मॉल पीसेस में ग्राइंड कट कर देते हैं, यानी जो हम लोग का टीथ है, जैसे कि हम लोग रोटी को माउथ में रखते हैं तो देखते हो आप कितना बड़ा बड़ा पीस होता है, हम लोग उसे टीथ से च्यू कर करके छोटा छोटा पीस में चेंज कर देते हैं और फाइनली वो आसानी से हम लोग को छोटा छोटा फॉर्म में हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोग को आसानी होता है उसे डाइजेस्ट करने में। जो माउथ है वो सलाइवरी ग्लैंड को कंटेन करता है। माउथ के अंदर जो होता है वो सलाइवरी ग्लैंड होता है, वो क्या प्रोड्यूस करता है, सलाइवा, जो वाटरी लिक्विड होता है। और सलाइवा क्या होता है, सलाइवा कंटेन करता है सलाइवरी एमाइलेज, जो कि डाइजेस्ट करता है स्टार्च कार्बोहाइड्रेट को जो हम लोग के फूड के अंदर प्रेजेंट है, और ग्लूकोज में ही चेंज कर देता है। यानी हम लोग यहाँ पर ये हम लोग समझ में आता है कि माउथ से ही फर्स्ट डाइजेशन शुरू हो जाता है, यानी माउथ में ही कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट यानी कि स्टार्च जो हम लोग के फूड में प्रेजेंट होता है वो हम लोग का फाइनली शुगर यानी कि ग्लूकोज में चेंज हो जाता है। जैसे कि हम लोग, आप ये एक्सपेरिमेंट खुद से करना, जैसे कि आप रोटी को ज़्यादा देर तक जब जब बहुत ज़्यादा चबाने लगेगा तो आपको रोटी मीठा लगने लगेगा। क्यों? क्योंकि ग्लूकोज भी मीठा होता है, शुगर के फॉर्म में वो चेंज करता है। तो ज़्यादा चबाने के बाद सलाइवरी प्रॉपरली मिक्स हो जाता है आपके रोटी के साथ, जो कि बहुत तेज़ी से पूरे कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट कर देता है, इसीलिए आपको वो मीठा लगने लगता है। जो आवर जो हम लोग का जो टंग होता है वो क्या काम करता है, जो सलाइवरी जो सलाइवा माउथ के अंदर जो रिलीज होता है और फूड को टंग हेल्प करता है, मिक्सिंग करता है सलाइवा से फूड को, मतलब कि सलाइवा से पूरा मिक्स हो जाता है फूड और then वहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि स्टार्च का डाइजेशन हो जाता है और ग्लूकोज में चेंज हो जाता है। फिर जो यहाँ पे माउथ है, यहाँ पे तो कंप्लीट डाइजेशन हुआ नहीं, यानी कि अभी प्रोटीन का कहाँ हुआ, फैट का डाइजेशन कहाँ हुआ, तो वो वहाँ से आगे बढ़ता है, यानी ये इनकम्प्लीट डाइजेशन माउथ में होता है। फिर आगे इसोफिगस में आता है जो कि फूड पाइप होता है, यानी माउथ से जो है वो हम लोग slightly digested food is mouth is swallowed by the tongue and goes down to the mouth pipe called oesophagus. मतलब कि जो हम लोग जो स्लाइटली डाइजेस्टेड यानी कि थोड़ा सा जो कार्बोहाइड्रेट्स कंप्लीट जो मतलब कि अभी कंप्लीट डाइजेशन नहीं हुआ तो स्लाइटली डाइजेस्टेड हम फूड हुआ, वो माउथ से हम लोग सॉलो कर देते हैं यानी निगल जाते हैं और फाइनली वो फूड पाइप में आ जाता है और उस फूड पाइप को इसोफेगस बोलते हैं। अब इसोफेगस का क्या प्रॉपर्टी होता है, इसोफेगस मान लो ये ये है, ठीक। अब इसोफेगस जो है ये एरो देख लो, मतलब कि ये पुलअप होता है यानी कि ये पास आता है then ये रिलैक्स होता है, जिसकी वजह से फूड जो है फूड पाइप के थ्रू नीचे स्टमक तक पहुंच जाता है। और इसी मतलब कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन यानी सिकुड़ना और फैलना को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट क्या होता है, the extraction and expansion, मतलब कि कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपेंशन यानी फैलाव और जो जो फैलाव और सिकुड़ाव होता है, मूवमेंट होता है फूड पाइप यानी इसोफेगस का, उसे ही हम लोग पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट करते हैं। और इससे क्या होता है, फूड जो है स्टमक तक पहुंच जाता है। फिर अब स्टमक के अंदर क्या होता है उसको पढ़ेंगे। जो स्टमक होता है जेसेप ऑर्गन होता है और लाइफ एब्डोमेन में बॉडी के लाइफ जो लेफ्ट साइड का एब्डोमेन होता है वहाँ प्रेजेंट होता है। जो स्टमक है वो वाल होता है, उसको तीन वाल से मतलब ट्यूबुलर वाल होता है, ट्यूबुलर ग्लैंड्स होता है, वो क्या सेक्रेट करता है, मतलब आप यहाँ पे ये समझ सकते हो कि जो स्टमक है उसके वाल जो है वो गैस्ट्रिक जूसेस को सिक्रेट करते हैं।
वो गैस्ट्रिक जूसेज तीन तरह के होते हैं, hydrochloric acid, enzyme pepsin and mucus. यानी गैस्ट्रिक जो जूस है वो तीन तरह के चीज़ को कंटेन करते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक एक एंजाइम पेप्सिन को और then mucus को। तो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो जो फूड मटेरियल जो आया है पेट के अंदर उसको वो एसिडिक मीडियम में चेंज करता है। पेप्सिन जो है कहता है भाई हम तो प्रोटीन को नहीं डाइजेस्ट करेंगे जब तक हमको एसिडिक मीडियम तुम नहीं दोगे। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बेसिकली वो जो फूड मटेरियल जो है उसको एसिडिक मीडियम दे देता है, then pepsin उसको डाइजेस्ट करके प्रोटीन को प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है फूड के अंदर प्रेजेंट और अमीनो एसिड में चेंज हो जाता है। Then अब यहाँ पे जो म्यूकस होता है वो अब आप जानते ही हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो कॉन्सेंट्रेटेड होता है कितना हार्मफुल होता है, हम लोग को पेट के अंदर हो तो वो इंटेस्टाइन में होल कर सकता है, लेकिन जो म्यूकस होता है वो एक लाइनिंग होता है, स्टमक पर अपना लाइनिंग एक किए हुए होता है, जिसके वजह से जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो हम लोग के बॉडी के स्टमक को हार्म नहीं करता है, ठीक। Then यहाँ पे पेप्सिन से प्रोटीन का डाइजेशन हो गया, लेकिन यहाँ पर भी पार्शियली डाइजेशन हुआ, यानी क्योंकि अभी प्रोटीन जो है कंप्लीट यहाँ भी डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। Then अभी फैट तो पूरा ही बाकी है। Then अब स्टमक के बाद जो है फाइनली स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाता है। जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ये स्टमक से डाइजेस्टेड फूड इंटर करता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है वो लार्जेस्ट होता है, मतलब कि लार्जेस्ट पार्ट होता है एलिमेंट्री कैनाल का, ये छः साढ़े छः मीटर से लेके सात मीटर तक का होता है। यानी एलिमेंट्री कैनाल जो होता है डाइजेशन का पूरा माउथ से लेके एनस तक का पार्ट होता है जहाँ डाइजेशन पूरा कंप्लीट होता है और अनडाइजेस्टेड बाहर निकलता है। ये एलिमेंट्री कैनाल का सबसे बड़ा पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन। नाम पर मत जाओ, ये थिकनिंग के मतलब ये लंबाई के बेसिस पे था, नाम से यही थिकनिंग की वजह से पड़ा था, ठीक, इसका नाम। तो ये सबसे बड़ा होता है। जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है ये नैरो होता है और अरेंज होता है क्वाइल के फॉर्म में, यानी कि ये गोल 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 ये गुच्छा के वायर जैसे गुच्छा में रहता है, ये क्वाइल के फॉर्म में अरेंज होता है हम लोग के बॉडी के अंदर। जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ह्यूमन बींग्स का वो कंप्लीट साइट ऑफ डाइजेशन होता है। यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स का भी डाइजेशन हो, कार्बोहाइड्रेट्स तो माउथ में ही हो जाता है फाइनली, यहाँ जो बचे प्रोटीन्स है उनका होता है और then fats का होता है, ठीक। और जो इंटेस्टाइन जो है स्मॉल इंटेस्टाइन वो दो चीज़ का सिक्रीशन करता है, मतलब कि सिक्रीशन को वो रिसीव करता है, एक तो लीवर एक पैनक्रिया। ये डायग्राम से हम लोग एक बार इस पर अच्छे से ग्रिप बनाते हैं। फाइनली यहाँ माउथ था, यहाँ पे सलाइवरी ग्लैंड थे, वो सलाइवा प्रोड्यूस किए, वो एंजाइम रखा था सलाइवरी अमाइलेज, वो क्या किया, जो हम लोग का स्टार्च था कार्बोहाइड्रेट था उसको फाइनली शुगर और ग्लूकोज में चेंज हो गया। Then food pipe में आया, ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट किया और उस मूवमेंट के थ्रू फूड जो है फाइनली स्टमक तक आया। स्टमक के लाइनिंग में गैस्ट्रिक जूसेस प्रोड्यूस होते हैं, वो थ्री चीज़ को कंटेन करते हैं, पहला हाइड्रोक्लोरिक एसिड, दूसरा पेप्सिन, तीसरा क्या होता है आप बताओ क्या होता है, म्यूकस, ठीक। अब हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो डाइजेस्टेड फूड है वो एसिडिक मीडियम में चेंज कर देता है ताकि पेप्सिन उस पर वर्क करके प्रोटीन को फाइनली एमिनो एसिड में चेंज कर दे, यानी यहाँ प्रोटीन भी कंप्लीटली डाइजेस्ट नहीं होता है। Then mucus क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक जो एसिड सिक्रीट होता है उससे हम लोग के स्टमक के वाल को प्रोड्यूस करता है, यानी इनर लाइनिंग होता है।
अब then यहाँ से स्टमक के बाद ये ये यहाँ लीवर होता है, ठीक है, यहाँ डायग्राम में आपको दिख रहा होगा लीवर, और then यहाँ पे पैनक्रियाज। अब ये मत करना कि स्टमक के बाद ये लीवर और पैनक्रियाज में नहीं, स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। और स्मॉल इंटेस्टाइन ही कंप्लीट साइट ऑफ डाइजेशन होता है। जो ये लीवर जो चीज़ सेक्रीट करता है bile juice and bile salt, और जो पैनक्रियाज जो पैनक्रिएटिक एंजाइम्स जूस जो सेक्रीट करता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही आता है। और वहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में ही बाइल मतलब लीवर का जो बाइल जूस है, बाइल डक्ट जो है बाइल जूस है, और जो पैनक्रियाज का पैनक्रिएटिक जो जूस है वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ही काम करता है। वो क्या काम करता है मैंने इसीलिए डायग्राम में लाया कि आपको एक बार अच्छे से ग्रिप हो जाए, समझ हो जाए। तो चलिए उसका क्या काम है उसको चलिए समझते हैं कैसे होता है। चलिए तो then शुरू करते हैं। जो लीवर है वो बाइल जूस को सेक्रीट करता है, जो कि ग्रीनिश येलो लिक्विड होता है, हल्का ग्रीन में येलो कलर का लिक्विड होता है, जो कि लीवर के अंदर बनता है लेकिन स्टोर कहाँ होता है, गॉल ब्लैडर। ये क्वेश्चन आ सकता है कि बाइल जूस बनता कहाँ है, तो बाइल जूस लीवर बनाता है, लीवर बनाता है और वो स्टोर होता है लेकिन गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है, गॉल ब्लैडर में। जो बाइल जूस है वो एसिडिक जो फूड मटेरियल स्टमक में तो जानते हैं हाइड्रोक्लोरिक के वजह से जो फूड मटेरियल्स थे वो एसिडिक हो गए थे। क्यों एसिडिक हो गए थे? क्योंकि पेप्सिन वहाँ काम कर दिया। अब जो वो एसिडिक है, जो पैनक्रियाज जो एंजाइम रिलीज करता है वो कहता है भाई हम तो एसिडिक मीडियम में काम नहीं करेंगे भाई। तो बाइल जूस क्या करता है, वो अल्कलाइन मीडियम कर देता है। जो डाइजेस्टेड फूड जो थे, जो स्टमक से आए थे वो बेसिक थे, सॉरी एसिडिक थे, तो वो बेसिक हो जाते हैं यानी अल्कलाइन हो जाते हैं। वो कौन करता है, बाइल जूस का यही काम होता है, अल्कलाइन में चेंज कर दिया। और जो और अब यहाँ बाइल सॉल्ट को आगे देखते हैं, फिर पहले इसको देखते हैं। अब जो पैनक्रियाज जो है पैनक्रियाटिक जूस सेक्रेट करता है जो कि ट्रिप्सिन होता है और लाइपेज होता है। अब ट्रिप्सिन का क्या काम होता है, जो फाइनली जो कुछ प्रोटीन्स जो बचे हुए रह गए थे उसको वो अमीनो एसिड में ट्रांसफर मतलब चेंज कर देता है, मतलब डाइजेस्ट कर देता है। और जो लाइपेज होता है वो क्या करता है, इमल्सिफाइड को ब्रेक डाउन कर देता है, यानी कि जो फैट है उनको चेंज कर देता है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में, जो कि बॉडी अच्छे से उसको एब्जॉर्ब कर सकता है। और जो बाइल सॉल्ट है ये क्या काम करता है, जो ये जो है ये बड़े बड़े फूड जो ग्लोब्यूल्स होते हैं उनको छोटा में चेंज कर देता है, जो कि हम लोग के बॉडी के अंदर आसानी से डाइजेस्ट हो सके। तो यहाँ पे देखिए फाइनली कार्बोहाइड्रेट्स ग्लूकोज का ग्लूकोज में चेंज हो गया, फाइनली वो माउथ में ही हो गया था, ठीक है। Then protein जो था वो अमाइनो एसिड में चेंज हो गया। एक तो पहले तो वो स्टमक में चेंज हुआ था, जो पेप्सिन था वो पेप्सिन ने चेंज किया था फैटी एसिड को, फैट अमीनो को अमीनो एसिड में, सॉरी फैटी एसिड नहीं, प्रोटीन को अमीनो एसिड में। जो बचा कुचा रह गया था वो स्मॉल इंटेस्टाइन में चेंज हो गया। जो चेंज किया वो था ट्रिप्सिन, जो दोनों में डिफरेंस आ सकता है। तो पेप्सिन जो था वो एसिडिक मीडियम में काम किया था और ट्रिप्सिन जो है बेसिक मीडियम में। तो फाइनली यहाँ पे प्रोटीन का भी हो गया काम। और जो लाइपेज होता है वो फाइनली फैटी फैट को जो है फैटी एसिड में चेंज कर दिया और ग्लिसरॉल में चेंज कर दिया। तो फाइनली यहाँ पे कंप्लीट डाइजेशन हो गया, यानी डाइजेशन भी हो गया, इंजेशन डाइजेशन भी हो गया ह्यूमन बॉडी के अंदर। अब एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन है फाइनली यही एब्जॉर्ब भी करता है डाइजेशन डाइजेस्टेड फूड का। जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके लेयर में ये ऐसे ऐसे विलाई होते हैं, ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। इनका क्या काम होता है, सरफेस एरिया। अब जैसे आप देखो ये लाइन है, तो यहाँ जो फूड मटेरियल आया ये कम यहाँ एब्जॉर्ब होगा, यही ये लाइनिंग है। तो देखो ना खुद आप यहाँ पे ये सरफेस एरिया ना इंक्रीज हो गया, जिसके वजह से जो एब्जॉर्प्शन है वो विलाई जो है एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है, सरफेस एरिया को बढ़ा देता है। The inner surface of the intestine has numerous finger like projection called villi. जो इंटर जो जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके जो अंदर का जो लेयर होता है उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है जिसे हम लोग विलाई कहते हैं। ये जो स्टमक है इसके ऊपर ये लाइनिंग होता है, इसे हम लोग ही विलाई कहते हैं। और जो ये विलाई है ये सरफेस एरिया को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से रैपिड जो है डाइजेशन होता है फूड का, और जो डाइजेस्टेड फूड है वो एब्जॉर्ब होता है वाल में स्मॉल इंटेस्टाइन के और ब्लड में जाने लगता है। Then absorption यानी एब्जॉर्प्शन हो गया फूड का, यानी एब्जॉर्प्शन भी कंप्लीट हो गया। इंजेशन यानी माउथ के अंदर दिए, डाइजेशन यानी कंप्लीटली डाइजेस्ट कर दिए, और एब्जॉर्प्शन यानी जो डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स थे, जो फूड मटेरियल्स हैं, यानी कि glucose, fatty acid and glycerol और अमीनो एसिड एब्जॉर्ब भी हो गया। और फाइनली एब्जॉर्ब जो है वो ब्लड कैरी करता है एब्जॉर्ब एंड डाइजेस्टेड फूड को पूरे बॉडी के पार्ट तक, और become it becomes assimilated as part cell of utilize for obtaining energy and building up new tissues and repair old tissues. यानी कि अब फाइनली जो ये जो ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट हो गया पूरे बॉडी के अंदर, और पूरे बॉडी के अंदर जो सेल है फाइनली उसको ऑब्टेन किए और एनर्जी में चेंज कर दिए वो न्यूट्रिएंट्स, यानी कि जो वो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करके वो एनर्जी में चेंज कर दिए और वो बिल्डिंग किए, नए टिश्यू बनाए, नए सेल बनाए, टिश्यू का रिपेयरिंग किए, तो फाइनली यहाँ पे उसका यूज भी हो गया। तो इसे हम लोग एसिमिलेशन बोलते हैं। Then egestion होता है। इजेशन में क्या होता है, जो अनएब्जॉर्ब फूड है, जो नहीं जो एक्स्ट्रा मटेरियल है वो फाइनली लार्ज इंटेस्टाइन की तरफ मूव करता है। यहाँ लार्ज इंटेस्टाइन डायग्राम में देखो ये स्मॉल इंटेस्टाइन था, अब स्मॉल इंटेस्टाइन से फाइनली मूव होते हुए यहाँ से देखो यहाँ से ये लार्ज इंटेस्टाइन में इंटर होता है और फाइनली लार्ज इंटेस्टाइन से एनस के थ्रू जो वेस्ट मटेरियल है वो बाहर आ, आ जाता है। यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट ये है कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन था वहाँ का विलाई जो था वो एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड में काम आया, लेकिन वही जो यहाँ पर का लार्ज इंटेस्टाइन में इसमें भी विलाई होता है, इसमें जो अनडाइजेस्टेड फाइनली जो फूड होते हैं उसके अंदर के वाटर को ये लार्ज इंटेस्टाइन जो होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर को, then finally वो एनस की तरफ आ जाता है। Then rest of the material is remove from the body via anus, यानी एनस के थ्रू जो फाइनली जो अनडाइजेस्टेड फूड है, वेस्ट मटेरियल है वो बाहर आ गया बॉडी के। ठीक, the exit of the waste material is regulated by the anal sphincter. अब स्फिंक्टर क्या होता है इसको हम लोग अच्छे से यहाँ पर थोड़ा सा समझ लेते हैं। ठीक, तो स्फिंक्टर वो सर्कुलर मसल स्ट्रक्चर होता है जो कंट्रोल करता है movement of substance through them. Normally they close when movement is required they open. अब समझो इसको। ठीक, अब फूड पाइप था मानो, सॉरी वो फूड पाइप है, यहाँ से फूड आया, ठीक, इसके अंदर फूड आया, यहाँ ये मान लो स्टोमक है, ठीक, अब यहाँ से फूड आया, यहाँ एक स्फिंक्टर होता है, ठीक है, अब फूड आएगा तो ये ओपन होता है और ये पेट में आ गया, मैंने ये स्टोमक में आ गया। अब स्टोमक के अंदर जानते हो फाइनली गैस्ट्रिक जूसेज में ये मिक्स होता है फूड, मतलब मिक्सअप होता है, स्टोमक मिक्सअप करता है, तो ये फूड यहाँ से ऊपर फिर फूड पाइप में यानी इसोफिगस में ना चला जाए, तो यहाँ पे ये जो होता है स्फिंक्टर्स होता है जो कि रेगुलेट करता है। फाइनली फाइनली जब फूड अंदर आ जाता है तो ये बाहर नहीं जाने देता है, स्फिंक्टर उसको रोक देता है। जैसे कि आप लोग देखते होंगे, जैसे कि कभी कभी हम लोग को जो उल्टी हो जाता है, यानी कि जो स्टोमक के अंदर का जो फूड मटेरियल है वही बाहर आ जाता है, यानी कोई ऐसा एबनॉर्मल थिंग हो जाता है जिसकी वजह से ये जो स्पिंक्टर है ये ओपन हो जाता है। कुछ हम लोग गलत सलत खा लें तो स्पिंक्टर गलती से ओपन हो जाता है, वही स्टमक का फूड बाहर आ जाता है उल्टी के फॉर्म में, वोमिटिंग के फॉर्म में। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट फाइनली अच्छे से समझ में आ गया। तो एनसीईआरटी के बुक में थोड़ा सा टूथ डिके के बारे में भी पढ़ना है, तो उसको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे जो शुगर है वो प्रेजेंट होता है, जैसे कि हम लोग जो टॉफ़ी, जैसा कि आप लोग सुने होंगे कि बचपन में कि बच्चे को बोलते हैं पेरेंट्स कि आप टॉफ़ी मत खाओ, टॉफ़ी से दांत सड़ जाएगा, तो डेंटल प्रॉब्लम हो जाएगा। तो जो हम लोग ईट करते हैं मतलब जो टॉफ़ी, उसके अंदर शुगर प्रेजेंट होता है और माउथ में कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो शुगर से रिएक्ट करके एसिड बना लेते हैं। अब एसिड तो बन गया, लेकिन जो सलाइवरी ग्लैंड होता है, मतलब जो एसिड जो है, सॉरी शुरू आप मेरे बात को पहले समझो। फाइनली शुगर हम लोग लिए टॉफ़ी के थ्रू माउथ में आया और जो माउथ में कुछ ऐसे ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो शुगर से रिएक्ट करके एसिड बना लिया, वो एसिड क्या करेगा, हम लोग के दांत के लिए खतरा होता है, वो दांत को धीरे धीरे डिस्ट्रॉय करने लगता है। जो इनामल होता है आप जानते हो कैल्शियम का फॉर्म होता है, तो उसको वो एसिड धीरे धीरे डिकम्पोज करने लगता है, ख़राब करने लगता है। लेकिन अब नेचर है, आप देखो अब नेचर ऐसा खेल खेलता है कि बॉडी के अंदर कुछ भी होता है तो उसके लिए एक अपोजिट चीज़ भी देता है। तो सलाइवा जो है वो बेसिक नेचर होता है, तो वो एसिड को न्यूट्रलाइज कर देता है, then हम लोग का टीथ सेव हो जाता है। लेकिन अगर हम लोग इम्प्रॉपर तरह से ब्रश करें, यानी कि दांत को साफ से नहीं धोएं और माउथ को सही से नहीं रखें क्लीन, तो वो जो जो एसिड है वो एक लेयर, वो बैक्टीरिया हम लोग के टीथ के ऊपर एक लेयर बना लेगा, जिसके वजह से सलाइवा काम नहीं करेगा, सलाइवा काम करना बंद हो जाएगा और हम लोग को डेंटल प्लग यानी कि एक प्रॉब्लम है वो इशू हो जाएगा। और ये डेंटल प्लग जो फॉर्म हो जाएगा यानी एक लेयर फॉर्म हो जाएगा, इसके वजह से जो है सलाइवा जो है वो फेल कर जाएगा, प्रोटेक्शन नहीं दे पाएगा टीथ को और एसिड को न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा, यानी कि यानी कि ये टीथ के ऊपर एक लेयर आ गया। अब ये एसिड अंदर ही अंदर इसको डिकम्पोज कर रहा है, सलाइवा इस लेयर को क्रॉस करके नहीं पहुंच पा रहा है कि सेव करे, न्यूट्रलाइज करे, तो इसीलिए ये डेंटल प्लग जो है एसिड के प्रोटेक्शन से यहाँ पे सलाइवा फेल हो जाता है और वो टीथ को प्रोटेक्ट नहीं कर पाता है। इसका इफेक्ट क्या होता है, जो ये एसिड है ये नर्व्स के कंप्लीट, यानी जो इनामेल होता है हम लोग के अंदर दांत का जो सॉलिड वाला पार्ट, व्हाइट वाला पार्ट, जो स्ट्रॉन्ग पार्ट होता है, उसके नीचे जो गम होता है उस गम के अंदर नर्व्स होते हैं। जब ये नर्व्स तक एसिड पहुंच जाता है तो हम लोग को टूथ और दर्द होता है, यानी दांत में दर्द होता है और इन्फ्लेमेशन यानी फूल जाता है दांत, हम लोग दांत के अंदर का मसूड़ा फूल जाता है यानी गम। तो I hope यहाँ पे फाइनली हम लोग का heterotrophics, autotrophic nutrition, finally food हम लोगों ने बॉडी के अंदर न्यूट्रिशन कैसे होता है, यानी कि बॉडी कैसे एनर्जी प्रोवाइड करता है, अपने बॉडी सेल को कैसे एनर्जी देता है, वो हम लोगों ने न्यूट्रिशन को फाइनली कंप्लीट। ये अल्टीमेट टेबल है, आप लोग को शॉर्ट रिवीजन के टाइम काम आएगा। आप मुझे ये नोट्स ले लेना, then print out कराओगे तो ये आप डायग्राम शॉर्ट रिवीजन की तरह पूरे यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में है, तो आपको I hope कि इससे आपको और हेल्प होगा रिवीजन करने में। तो चलिए ये देखो, ये आउल इतना बड़ा आँख का पता है क्यों करके देख रहा है, क्योंकि आप पर ये शौक हो गया कि आप कितना डेडिकेटेड हो, आप यहाँ पे अपना डेडिकेशन शो कर रहे हो कि आप यहाँ पे पढ़ने के लिए पूरे डेडिकेटेड हो। तो चलिए बहुत बहुत thank you आपको पूरा वीडियो देखने के लिए, अपना कॉन्सेप्ट बिल्डअप करने के लिए। तो I hope आपको ये लेक्चर पूरे अच्छे से समझ में आ गया। पार्ट थ्री में हम लोग रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ेंगे, then हम लोग सर्कुलेशन के बारे में पढ़ेंगे, कैसे ब्लड जो है पूरे बॉडी में सर्कुलेशन का काम करता है, हार्ट होगा। Then उसके बाद फोर्थ लेक्चर हम लोग इजेशन पढ़ेंगे, फाइनली उसके बाद ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो चलिए ये जो भी मैंने पढ़ाया है ये आपको पीडीएफ फॉर्म में चाहिए, मुझे Instagram पे कांटेक्ट करो। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। जिनको मेरा वीडियो अच्छा लगा वो ज़रूर लाइक करें, ये नीडी पीपल तक ज़रूर पहुंचाएं जो कि महंगे कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ज़रूर पहुंचाएं, उनको भी बहुत हेल्प होगा। फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मैं फिजिक्स केमिस्ट्री के भी वीडियो डालूंगा, और बेल बटन को ऑन कर दें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए लाइक मेरे चैनल को शेयर करिए, नीडी पीपल तक पहुँचाइए, तो जिससे मेरा भी मोरल बूस्ट होगा, मैं और सिलेबस जल्दी जल्दी कंप्लीट करूँगा। तो चलिए बाय बाय, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में रेस्पिरेशन के साथ। I hope आपको सब समझ में आ गया होगा। Bye bye, see you soon.